दोस्तों, Senior Citizen Saving Scheme सभी वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक वरदान का रूप है। सीनियर सिटीजन में आपको 8.2 परसेंट तक का ब्याज और 30 लाख का निवेश करके आप अपनी जो राशि है, जो रिटायरमेंट फंड है, चाहे वो पीएफ से हो, ग्रेचुटी से हो या कोई पेंशन फंड हो, वो आप जमा करके निवेश करके अच्छा खासा पाँच साल प्लस तीन साल एक्सटेंड करके एक अच्छा खासा फंड क्रिएट कर सकते हैं, एक अच्छा खासा रिटर्न क्रिएट कर सकते हैं। ये स्कीम सभी सीनियर सिटीजन, वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक वरदान साबित हुई है, जो पोस्ट ऑफिस और बैंक द्वारा दी जाती है। लेकिन दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम आपको Senior Citizen Saving Scheme के नौ पॉइंट ऐसे बताने जा रहे हैं जिसको लेने से पहले आपको एक बार जान लेना चाहिए। यानी नो ऐसे डिसएडवांटेजेस, नो ऐसे लिमिटेशन जो आपको Senior Citizen Saving Scheme में देखने को मिल सकते हैं। इसके बहुत सारे एडवांटेजेस तो है, पर इसके अंदर क्या-क्या खामियां हैं, क्या-क्या यहां पर जो रुकावटें हैं जो Senior Citizen Saving Scheme में निवेश करने से पहले आपको जान लेना चाहिए। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियो से रेगुलरली मिलते रहें। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को बिना देरी करते हुए। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। बात करते हैं नो ऐसे कौन से कारण है, रीजन है जिस वजह से आपको पोस्ट ऑफिस की Senior Citizen Saving Scheme के अंदर निवेश करने से पहले जान लेने चाहिए। क्या है डिसएडवांटेजेस, क्या है लिमिटेशन पोस्ट ऑफिस की Senior Citizen Saving Scheme के अंदर जो सभी वरिष्ठ नागरिकों के लिए रखी गई है पोस्ट ऑफिस द्वारा, बैंक द्वारा। तो आइए एक एक करके सभी रीजन देख लेते हैं जिस वजह से आपको निवेश करने से पहले, इन्वेस्टमेंट करने से पहले ध्यान रखने चाहिए। दोस्तों, आ जाते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट पे, टीडीएस ऑन इंटरेस्ट। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की एक स्कीम है public provident fund scheme, PPF scheme, जिसके अंदर जो भी ब्याज दिया जाता है वो टैक्स फ्री होता है। लेकिन Senior Citizen Saving Scheme में ऐसा नहीं है। एक डिसएडवांटेजेस यहां पर यह है कि जो भी ब्याज आपको दिया जा रहा है, जो भी सीनियर सिटीजन अकाउंट आपने खुलवाया है, चाहे आपने एक खुलवाया, एक से ज्यादा क्यों ना खुलवाया हो, टोटल पूरे साल के अंदर अगर पचास हजार से ज्यादा का अगर आपको ब्याज दिया जा रहा है तो उस केस में आपका टीडीएस डिडक्ट कर लिया जाएगा। रेट जो है वो 10 परसेंट के हिसाब से आपका टीडीएस डिडक्ट करके सरकार को जमा कर दिया जाता है, जो आपको पीपीएफ स्कीम या किसी सुकन्या समृद्धि योजना स्कीम के अंदर देखने को नहीं मिलता। वहां पर जो इंटरेस्ट है वो टैक्स फ्री होता है। लेकिन Senior Citizen Saving Scheme के अंदर जो भी ब्याज जो दिया जाएगा वो आपके लिए टैक्सेबल होगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप टोटल जो निवेश है Senior Citizen Saving Scheme के अंदर तीस लाख रुपए तक कर सकते हैं और तीस लाख पर 8.2 परसेंट के हिसाब से साल का आपको two lakh forty six thousand का ब्याज दिया जाएगा, यानी क्वार्टरली sixty one thousand five hundred का ब्याज दिया जाता है। यहाँ पर जो ब्याज है वो सालाना आपका पचास हजार से ज्यादा है तो टीडीएस आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे, आपकी टैक्स लाइबिलिटी नहीं है तो उसको आप रिफंड के रूप में क्लेम भी कर पाएंगे।
और अगर आपको रिटर्न फ़ाइल नहीं करना तो उस केस में आप फॉर्म 15 जी और 15 एच जो है वो जमा करके पोस्ट ऑफ़िस या बैंक के अंदर जमा करके आप डिक्लेयर कर सकते हैं कि आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी है वो बेसिक एग्जम्पशन से कम है, जिस वजह से आपका जो है इंटरेस्ट वो टैक्सेबल नहीं है एंड आपकी जो पोस्ट ऑफ़िस है, बैंक है, वो आपका टीडीएस डिडक्ट नहीं करेगी। लेकिन दोस्तों ये परेशानी जो टीडीएस डिडक्ट की लाइबिलिटी आती है, जो टैक्स की लाइबिलिटी आती है, वो यहाँ सिटीजन सेविंग स्कीम के अंदर जो ब्याज पर उस पर आ जाती है। डिसएडवांटेज जो है fix interest rate. Senior citizen saving scheme के अंदर जो करंट इंटरेस्ट रेट चल रही है, एक अप्रैल से लेकर 30 जून तक 8.2 परसेंट के हिसाब से ब्याज दिया जा रहा है, जो इसे पिछले टैक्स पीरियड यानी पिछले क्वार्टर के मुकाबले इस बार बढ़कर आपको ब्याज दिया जा रहा है। यानी जिन लोगों ने यहां पर निवेश किया है, जो ओल्डर अकाउंट है, जिनको कम ब्याज दिया जा रहा है, उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेजेस है। और अगर वो अपना अकाउंट क्लोज करके नया अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो उन्हें कुछ पेनल्टी चार्जेस भी देने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों फिक्स इंटरेस्ट रेट के वजह से जो ओल्ड अकाउंट है, जो पुराने अकाउंट होल्डर है, उन्हें नई ब्याज दरों का फायदा नहीं दिया जा रहा है, जिस वजह से वो अगर अपना अकाउंट बंद करवाते हैं तो कितनी पेनल्टी, क्या चार्जेस उन्हें देने पड़ते हैं, आइए ये भी जान लेते हैं। तो अगर आप एक साल के अंदर अगर अपना अकाउंट क्लोज करवाते हैं और नया अकाउंट खुलवाते हैं तो उस केस में आपको कोई भी ब्याज नहीं दिया जाएगा। और अगर गलती से पोस्ट ऑफिस ने आपको ब्याज दे भी दिया है तो वो आपके प्रिंसिपल अमाउंट से डिडक्ट कर लिया जाएगा। दोस्तों अगर आप एक साल से दो साल के बीच में अपना अकाउंट जो वो क्लोज करवाते, प्री मैच्योर क्लोज करवाते, तो उस केस में डेढ़ परसेंट आपके प्रिंसिपल अमाउंट से डिडक्ट कर लिया जाता है। और अगर आप दो साल से लेकर पांच साल के बीच में प्री मैच्योर क्लोजर करवाते हैं तो उस केस में वन परसेंट आपके प्रिंसिपल अमाउंट से डिडक्ट कर लिया जाता है, जो एक बहुत बड़ा नुकसान आपको को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ फिक्स इंटरेस्ट रेट जो है वो रखा गया है, जिस वजह से अगर आप पुराना अकाउंट छोड़कर नया अकाउंट जाते हैं तो आपको पेनल्टी और चार्जेस देने को पड़ सकते हैं। थर्ड पॉइंट पे कोई भी एडिशनल ब्याज आपको नहीं दिया जाएगा, जो भी इंटरेस्ट अमाउंट अनक्लेम्ड रहता है। अगर आप Senior Citizen Saving Scheme के अंदर निवेश करते हैं, 8.2 परसेंट का ब्याज आपको दिया जाता है, जो क्वार्टरली आपको पेबल किया जाता है, यानी क्वार्टर खत्म होने के बाद उस ब्याज को आपको क्लेम करना होता है। लेकिन अगर कोई सीनियर सिटीजन भूल जाता है, अपना ब्याज क्लेम नहीं करता और क्वार्टर के बाद जितने समय पीरियड के लिए वो ब्याज पड़ा हुआ रहता है आपके सीनियर सिटीजन अकाउंट के अंदर, उस एक्सेस इंटरेस्ट पर आपको, उस एक्सेस समय के लिए आपको कोई भी ब्याज नहीं दिया जाता पोस्ट ऑफिस द्वारा। पैसा अगर आप सेविंग अकाउंट में रखें तो आपको चार परसेंट तक का ब्याज मिलता है और फिक्स डिपॉजिट करें तो उस केस में आपको छह परसेंट से ज्यादा तक का ब्याज मिलता है। लेकिन Senior Citizen Saving Scheme के अंदर अगर वो पैसा पड़ा है, जब तक आप उसको क्लेम नहीं करते तब तक उस पर आपको जीरो इंटरेस्ट देता है। एक बहुत बड़ा नुकसान सीनियर सिटीजन को यहां पर देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट आ जाते हैं फोर्थ पॉइंट पे, एज फैक्टर। एज फैक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है Senior Citizen Saving Scheme के अंदर, क्योंकि इसके अंदर अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आठ साल रखी गई है, यानी जो सीनियर सिटीजन है वही इस स्कीम को ऑप्ट कर सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। अगर आप सीनियर सिटीजन नहीं है तो आप Post office senior citizen saving scheme के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। अगर कोई प्राइवेट सेक्टर इंप्लॉय है जो जल्दी रिटायरमेंट लेना चाहता है तो वो इस स्कीम का बेनिफिट नहीं उठा सकता। जो यंगस्टर है, जो रिटायरी है, जो जल्दी रिटायर होना चाहते हैं, वो इस स्कीम का बेनिफिट नहीं उठा सकते। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं, लॉन्ग टर्म स्कीम के अंदर निवेश करने का सोच रहे हैं, वो Senior Citizen Saving Scheme के अंदर निवेश नहीं कर सकते। हालांकि जो सिविलियन इंप्लॉय है, जो डिफेंस इंप्लॉय है, जिनके लिए एज की रिलैक्सेशन दी गई है, डिफेंस के लिए 50 साल की एज है और सिविलियन के लिए 55 साल की एज है। लेकिन जो जल्दी अपना रिटायरमेंट लेना चाहते हैं उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेजेस है, वो Senior Citizen Saving Scheme के अंदर निवेश नहीं कर सकते। दोस्तों आ जाते हैं फिफ्थ पॉइंट पे, fixed tenure, fixed term period और लिक्विडिटी प्रॉब्लम आपको Senior Citizen Saving Scheme में देखने को मिल सकती है। अगर इसकी स्कीम में आप निवेश करते हैं तो 5 साल का लॉक इन पीरियड रखा गया है, यानी 5 साल की मैच्योरिटी जिसके अंदर आप पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते। 5 साल को और फर्दर आप इसको एक्सटेंड करके और 3 साल के लिए अकाउंट को ओपन रख सकते हैं। ध्यान रखिएगा, जो ऐसे इन्वेस्टर है जो शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, गोल बनाना चाहते हैं, प्लानिंग करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए स्कीम नहीं है। जो 1 साल के लिए, 2 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, Senior Citizen Saving Scheme उन लोगों के लिए नहीं है। एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेजेस ऐसे लोगों के लिए है। तो अगर आप इस स्कीम के अंदर निवेश करते हैं तो 5 साल तक आप पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते। अगर आपने विड्रॉ कर दिया, पैसा क्लोज कर दिया, प्री मैच्योर क्लोजर करवा दिया, तो उसके चार्जेस, पेनल्टी आपको लग जाएंगे। दोस्तों बहुत सारे इन्वेस्टर्स हैं, कई बार सीनियर सिटीजन है जिनको अचानक लिक्विडिटी की जरूरत पड़ जाती है, पैसे की नीड की जरूरत पड़ जाती है, जिस केस में अगर वो पैसा विड्रॉ करते तो उन्हें हैवी पेनल्टी चार्जेस देने को पड़ सकते हैं। तो एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेजेस यहां पर रखा गया है कि इसका जो लॉक इन पीरियड है 5 साल का है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर को एक नुकसान को मिल सकता है। दोस्तों आ जाते हैं अपने सिक्स्थ पॉइंट पे, tax implication. Senior Citizen Saving Scheme के अंदर अगर आप निवेश करते हो तो जो ब्याज आपको मिलता है वो तो आपके लिए टैक्सेबल होता है, लेकिन जो आपने इन्वेस्टमेंट किया है सालाना 1.5 लाख तक की छूट मिलती है सेक्शन 80 सी के तहत। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, सेक्शन 80 सी के तहत जो 1.5 लाख की छूट मिल रही है वो सिर्फ सीनियर सिटीजन के लिए ही नहीं है, बल्कि अगर आप अदर कोई स्कीम के अंदर निवेश करते हैं तो उसका ओवरऑल मिलाकर 1.5 लाख आपको दिया जाता है। यानी अगर आपने पीपीएफ के अंदर निवेश किया है, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के अंदर, इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम के अंदर, या फिर 5 साल की फिक्स डिपॉजिट अगर आप करवाते हैं, तो ये सभी इन्वेस्टमेंट मिलाकर टोटल इन्वेस्टमेंट, ओवरऑल इन्वेस्टमेंट मिलाकर आपको 1.5 लाख की छूट मिली जाती है। यानी एक इन्वेस्टर है जो सीनियर सिटीजन के अंदर अगर निवेश करता है तो उस केस में वो पूरा का पूरा 1.5 लाख यूटिलाइज नहीं कर पाता है। तो ध्यान रखिएगा, ये भी एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेजेस है जो यहां पर Senior Citizen Saving Scheme के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट आ जाते हैं सेवंथ पॉइंट पे, online investing. Senior Citizen Saving Scheme के अंदर इन्वेस्टर डायरेक्टली ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू या ऑनलाइन पोस्ट ऑफिस के वेबसाइट पर जाकर अकाउंट ओपन नहीं करवा सकता। आपको ऑनलाइन जाकर सबसे पहले फॉर्म जो है वो डाउनलोड करना होगा। फॉर्म को फिलअप करने के बाद नेसेसरी डॉक्यूमेंट के साथ आपको पोस्ट ऑफिस, नियरेस्ट जो भी पोस्ट ऑफिस होगी या जो भी ऑथराइज बैंक है वहां पर जाकर अपनी एप्लीकेशन जो है सबमिट करवानी होगी। तो दोस्तों एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि आप यहां पर डायरेक्टली ऑनलाइन अपना अकाउंट जो ओपन नहीं करवा सकते, आपको ऑफलाइन यानी आपको मैनुअली जाकर पोस्ट ऑफिस के अंदर जाकर यहां पर जो एप्लीकेशन है वो सबमिट करनी पड़ेगी, वो भी नेसेसरी अपने डॉक्यूमेंट के साथ, तभी आपका जो है अकाउंट ओपन करवाया जाएगा। आ जाता है अपने एट डिसएडवांटेज जो है इन्वेस्टमेंट अमाउंट। जो Senior Citizen Saving Scheme के अंदर जो डिपॉजिट लिमिट रखी गई है, मैक्सिमम डिपॉजिट 30 लाख रुपए रखी गई है, जो बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट अमाउंट रखा गया है। जो लार्जर इन्वेस्टर्स है, जिन्हें ज्यादा फंड निवेश करना है, वो इस स्कीम के अंदर 30 लाख रुपए से ज्यादा निवेश नहीं कर सकते। एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेजेस ऐसे सीनियर सिटीजन को होता है जिनके पास बहुत सारा रिटायरमेंट फंड पड़ा हुआ है, अच्छा खासा ब्याज कमाना चाहते हैं, लेकिन वो सिर्फ सीनियर सिटीजन के अंदर सिर्फ 30 लाख तक ही जमा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर यहां पर आप अपनी स्पाउस का अकाउंट खुलवा देते हैं जिसके अंदर आप और एडिशनल 30 लाख रुपए जमा कर सकते हैं, जिसके तहत आप टोटल फंड यहां पर 30-30 लाख यानी 60 लाख तक निवेश कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, सीनियर सिटीजन के अंदर अगर आप लार्जर अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अगर आपके पास ज्यादा रिटायरमेंट फंड पड़ा हुआ है तो 30 लाख आप अपना अकाउंट खुलवा कर कर सकते हैं और 30 लाख रुपए आप अपनी स्पाउस का अकाउंट भी खुलवा कर कर सकते हैं। आ जाता है अब अपने आखिरी पॉइंट पे, नाइन्थ पॉइंट, जिसके अंदर अगर सीनियर सिटीजन की डेथ हो जाती है तो उस केस में डेथ के बाद अगर आपका अकाउंट मैच्योरिटी से पहले ही डेथ हो जाती है तो उस केस में जब तक आपका अकाउंट चल रहा है आपको पोस्ट ऑफिस सेविंग रेट के हिसाब से ब्याज दिया जाएगा, ना कि Senior Citizen Saving Account के हिसाब से ब्याज दिया जाएगा। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है या सोल नॉमिनी आपकी स्पाउस है तो उस केस में आपका अकाउंट जो है वो ट्रांसफर कर दिया जाएगा आपकी स्पाउस को, लेकिन उसके अंदर दो कंडीशन उसे कंप्लाई करनी पड़ेगी। पहली चीज कि उन्हें यहां पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैच करना है, जो भी आपकी स्पाउस होगी, और उसका कोई भी दूसरा सीनियर सिटीजन अकाउंट नहीं होना चाहिए। दोस्तों जब आप अकाउंट ओपन करवाते हैं तब अगर आप स्पाउस को जॉइंटली ऐड करते हैं तो उस केस में कोई भी एज क्राइटेरिया नहीं होती है। आप आपके आपकी स्पाउस जो है वो 50 साल की भी हो सकती है, 40 साल की भी हो सकती है, तो उस केस में आप उसका अकाउंट जो है जॉइंटली उसको ऐड करवा सकते हैं। लेकिन अगर डेथ हो जाती है तो उस केस में ध्यान रखिएगा कि जो स्पाउस है उसकी एज जो है वो 60 साल से ज्यादा होनी चाहिए, उसके पास कोई भी सीनियर सिटीजन अकाउंट नहीं होना चाहिए, और जो पोस्ट ऑफिस की जो रेट है यानी सेविंग रेट है 4% का ब्याज दिया जाएगा, ना कि 8.2% का ब्याज दिया जाएगा। तो यह भी एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेजेस होता है जिस केस में अगर डेथ हो जाती है बड़ा भारी नुकसान जो है वो Senior Citizen Saving Scheme में आपको यहां पर मिल सकता है। तो दोस्तों Senior Citizen Saving Scheme के अंदर निवेश करने से पहले इन 9 बातों को अच्छे से आप ध्यान में रख के फिर ही आप निवेश करिए, बिकॉज ये बहुत सारे डिसएडवांटेजेस है जो आपको लिमिटेशन है जो Senior Citizen Saving Scheme में देखने को मिल सकते हैं। वैसे तो Senior Citizen Saving Scheme में आपको 8.2 परसेंट तक का ब्याज पाँच साल के लिए दिया जाता है और फर्दर आप तीन साल के लिए और एक्सटेंड कर सकते हैं। ज्यादातर जो भी Senior Citizen है अपना रिटायरमेंट फंड इसके अंदर ही निवेश करते हैं। सिविलियन है तो आपको पचपन साल की एज का क्राइटेरिया दिया जाता है और डिफेंस एम्प्लॉय है तो पचास साल का रिलैक्सेशन का क्राइटेरिया दिया जाता है जब आप अकाउंट जो है खुलवा सकते हैं। तो दोस्तों Senior Citizen के बेनिफिट्स तो बहुत है, लेकिन आज के वीडियो के अंदर हमने नो ऐसे डिसएडवांटेजेस और लिमिटेशन देखे जिसके अंदर अगर आप निवेश करना चाहते हैं Senior Citizen Scheme के अंदर तो इन सभी कारणों के बारे में एक बार आपको जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।